सबकी नजर इस बात पर है कि nitish kumar अगला फैसला कब लेंगे। अगर वो BJP के साथ जाते हैं तो यह फैसला कब होगा। nitish kumar अगर विधानसभा भंग करने की सिफारिश करते हैं तो इसके लिए भी वो राजभवन कब मार्च करेंगे। नमस्कार, प्रणाम, Bihar Tak देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ इंद्रमोहन। इन सब के बीच सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर यह आ रही है कि BJP ने दो से तीन दिन का और वक्त मांगा है, यानी कि nitish kumar के साथ BJP बिहार में सरकार बनाएगी, लेकिन उसके लिए दो तीन दिन का और समय चाहिए। यह भी कहा जा रहा है सूत्रों के हवाले से कि जो पिछली सरकार में मंत्रियों का फॉर्मेशन था, ठीक उसी फॉर्मेशन पे काम करेगी, यानी कि बराबर बराबर मंत्री दोनों से बनेंगे और एक सीएम यानी कि सीएम के तौर पर nitish kumar ही होंगे और दो डिप्टी सीएम भी BJP की तरफ से बनाए जाएंगे। साथ ही जिस तरीके से मंत्रियों का कोटा बांटा गया था उसी कोटे पर काम किया जाएगा। यह कहा जा रहा है कि nitish kumar सिर्फ आरजेडी से ही नाराज नहीं है, बल्कि nitish kumar कांग्रेस पार्टी से भी नाराज हैं। nitish kumar का यह कहना था कि बिहार में सीट शेयरिंग का फॉर्मूला जो था उसे जल्द से जल्द सॉल्व कर लिया जाता। साथ ही ये भी आ, कहा जा रहा है, जो खबरें निकल कर आ रही है कि nitish kumar कांग्रेस के यानी कि राहुल गांधी की न्याय यात्रा से थोड़े नाराज थे। ये कहा जा रहा है कि चूंकि इंडिया गठबंधन में nitish kumar एक साथ थे तो उन, उनका ये कहना है कि इंडिया गठबंधन की एक यात्रा होनी चाहिए थी जिसके तहत सभी दल को एक साथ आकर चुनाव के लिए आगे बढ़ना चाहिए था, लेकिन सिर्फ कांग्रेस की ये यात्रा है जिससे उनकी नाराजगी थी। इतना ही नहीं, रोहिणी आचार्य को ट्वीट को लेकर भी उनकी नाराजगी बढ़ गई। ये कहा जा रहा है कि कल जब जेडीयू नेताओं के साथ उन्होंने बैठक की तो रोहिणी आचार्य के ट्वीट के प्रिंट को उन्होंने मंगाया था। रोहिणी आचार्य ने जो अपने पोस्ट में लिखा था उसके प्रिंट को उन्होंने पढ़ा। उसके बाद यह भी कहा जाता है कि जेडीयू के कद्दावर नेताओं ने lalu yadav से बातचीत की, आरजेडी खेमे से बातचीत की, जिसके बाद रोहिणी आचार्य के पोस्ट को हटा दिया गया था। लेकिन बिहार में यह तय है कि आने वाले कुछ घंटों में या एक से दो दिन के अंदर सरकार बदल सकती है। nitish kumar के पास दो ऑप्शन है। nitish kumar, क्योंकि बिहार में मौजूदा अगर आप विधायकों की परिस्थिति देखें उसमें तीन दल यानी कि जेडीयू, आरजेडी और BJP, इन तीन में से दो दल जब भी गठबंधन करेंगे तो वो बहुमत के आंकड़े को पार करेंगे। बिहार में विधायकों की संख्या दो सौ तैंतालीस है, बहुमत के लिए एक सौ बाईस का आंकड़ा चाहिए होता है। ऐसी परिस्थिति में अभी फिलहाल महागठबंधन की सरकार है जिसमें जेडीयू है, आरजेडी है, कांग्रेस है, लेफ्ट के दल है, साथ ही निर्दलीय भी है। वहीं एनडीए के साथ BJP और हम है और एआईएम के एक विधायक जो हैं वो दोनों में से किसी गठबंधन में साथ नहीं है। ऐसी परिस्थिति में nitish kumar के पास फिलहाल किसी के साथ भी जाकर सरकार बनाने का मौका है। वो फिलहाल महागठबंधन के साथ है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि अब अगर वो पाला बदलते हैं और BJP के साथ भी जाते हैं तो बहुमत का आंकड़ा से वो कई ज़्यादा विधायक उनके पास हैं। ऐसी परिस्थिति में एक बड़ा फैसला हो सकता है, लेकिन सूत्रों के हवाले से खबर यही है कि बीजेपी अगर फैसला करती है तो इसमें दो से तीन दिन का वक्त फिलहाल लग सकता है। आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा और बिहार की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए सिर्फ Bihar Tak.